इस question में हमें ये statement given है हमें बता लगाना है ये true है ये false है ये जो symbol होता है ये मेरा होता है belongs to का ये वाला symbol जो होता है अगर मैं इसमें से dash हटा दूँ तो ये subset का symbol होता है अगर ये dash के साथ है यानि ये वाला symbol ये मेरा not a subset होता है कह रहा है x belongs to a सबसे पहले मैं यहाँ पर example लेता हूँ मैं A set को माल लेता हूँ 3, 5, 7 अब कह रहा है X belongs to A यानि X A set का element है यहाँ पर 3 B A set का element है 5 B है और 7 B है मैं X को माल लेता हूँ 5 5 belongs to A अब कह रहा है A is not a subset of B अगर A मेरा subset होता B का तो सारे elements of A B में होते यहाँ कह रहा है A is not a subset of B यानि सारे elements of A मेरे B में नहीं होंगे तो मैं B को ले लेता हूँ कुछ ऐसे 0,2 तो मेरा A not a subset of B आगया अब हमें प्रूफ करना है कि X belongs to B यानि X मेरा B set के अंदर है इसका मतलब 5 मेरा B set के अंदर है मैं notice करूं 5 B set में नहीं है तो यह जो given statement है यह मेरी false है